Madhu life story part two. तभी रेखा घुटनों के बल बैठ गई और उसके पैरों में पायल डालने लगी। मधु ने थोड़ा विरोध किया लेकिन रेखा ने पायल उसके पैरों में लगा दी। अब क्या तुम मेरे लिए चल सकते हो? मुस्कुराकर अपनी मम्मी से विनती की। मधु कुछ कदम चली और हर कदम के साथ पायल बहुत शोर मचाने लगी और मधु को ये बहुत पसंद आया। जैसे वे रसोई में काम कर रहे थे। ये वास्तव में अच्छा चल रहा है, रेखा ने अंजलि से कहा। हाँ, वह झुमके पहनकर बहुत खुश है। वह एक छोटी लड़की की तरह है, अंजलि ने मुस्कुराते हुए कहा। रेखा ने एक उज्ज्वल मुस्कान के साथ इसके लिए सहमति व्यक्त की। सत्र चूड़ियाँ। अगले सत्र के लिए जब काव्या ने मधु को देखा तो उसे खुशी हुई। मधु अधिक शांत है। बढ़िया झुमके, मधु के झुमके को देख पूरक काव्या। धन्यवाद, मुस्कुराते हुए मधु ने कहा। जैसे ही मधु सो गई। मधु अब से तुम्हें चूड़ियां पहनना अच्छा लगेगा, तुम्हें लगेगा कि उनके बिना तुम्हारी बाहों से कुछ छूट रहा है। आप उन्हें पहनना और उनके साथ खेलना पसंद करेंगे, काव्या ने उसके कानों में फुसफुसाया। अगले कुछ दिनों तक मधु ने जब भी अंजलि या रेखा में से किसी एक को देखा तो वह उनकी तरह चूड़ियां पहनना चाहता था, लेकिन वह उनसे इस बारे में पूछने में शर्मिंदा था। अंजलि मधु की दुविधा को समझ गई। रात को जब वे सेक्स कर रहे थे तो अंजलि ने मजाक में अपनी चूड़ियां मधु के हाथों पर रख दी और उसने विरोध भी नहीं किया। अंजलि को आश्चर्य हुआ कि वह बिस्तर पर बहुत अच्छा था। अगले दिन जब मधु उठी तो अंजलि बिस्तर पर नहीं थी और उसने अपने हर हाथ में एक दर्जन चूड़ियां पहन रखी थी। उसने अपने हाथ हिलाए और उसे इसका एहसास पसंद आया। वह उन्हें हटाना नहीं चाहता, लेकिन उसे चिंता है कि कहीं अंजलि उसे चूड़ियां पहनना पसंद न करे। वो चूड़ियां निकालने ही वाला था, तभी अंजलि कमरे में घुस गई। मधु, उन्हें मत हटाओ, अंजलि ने कहा। मधु रुकी। क्या आपको चूड़ियां पहनना पसंद नहीं है? अंजलि से पूछा। थोड़ी सी झिझक के साथ मधु ने कहा नहीं। अंजलि ने उससे फिर वही सवाल किया। वह काफी था। उसे अपनी पत्नी को ये बताने में शर्म आ रही थी कि उसे चूड़ियां पहनना पसंद है। अंजलि उसके पास बैठ गई और उसके हाथ पकड़ लेती है। मधु चूड़ी पहनना पसंद है तो ठीक है। मुझे भी चूड़ियां पहनना पसंद है, अंजलि ने एक उज्ज्वल मुस्कान के साथ कहा। तो मैं चूड़ियां पहनूं तो तुम पागल नहीं होते? कंफ्यूज्ड मधु ने पूछा। बिल्कुल नहीं। तुम मेरे प्यारे पति हो। आप जो चाहे पहन सकते हैं, अंजलि ने इतने प्यार से कहा। मधु को अंजलि ने छुआ। उसने तुरंत उसे कसकर गले लगा लिया। जिस तरह से चीजें चल रही है उससे अंजलि और रेखा को खुशी महसूस हुई। रेखा की जिद से मधु शुक्रवार को हल्दी स्नान करने लगी। शाम को रेखा उसके बाल बना रही थी। रेखा की केयर से अब उनके बाल उनके कंधों से निकल चुके हैं।
एक बार जब रेखा ने उसके बालों को जूड़े में डाल दिया तो उसने कुछ फूल लिए और उन्हें जूड़े के चारों ओर पिन करना शुरू कर दिया। थोड़ी सी झिझक के साथ मधु ने कहा, नहीं, प्लीज जान मेरे लिए पहन लो, रेखा ने कहा और अपने जूड़े के चारों ओर पिन कर दिया। जब रेखा और अंजलि ने उसकी तरफ देखा, वह इतना स्त्रैण लग रहा था, अगर वह साड़ी पहनता है तो वह उतना ही अच्छा होगा जितना किसी अन्य महिला ने उन दोनों को सोचा था। सत्र घर के काम। एक बार मधु सो गई। मधु, अब से तुम घर के काम करने लगोगी। तुम घर के कामों में अपनी माँ और पत्नी की मदद करना पसंद करोगे, काव्या ने उसके कानों में फुसफुसाया। अगले ही दिन मधु टीवी देख रही थी कि अंजलि और रेखा किचन में कहाँ काम कर रही हैं। अचानक उसे अपराध बोध हुआ। वह रसोई में गया और उनसे पूछा कि क्या उन्हें उसकी मदद की ज़रूरत है। उन दोनों को खुशी हुई और रेखा ने उसे छोटे छोटे काम सौंपने शुरू कर दिए। रेखा और अंजलि की तरह ही एक हफ्ते के भीतर मधु ने घर के काम करना शुरू कर दिया। अंजलि और रेखा दोनों को अपने साथ एक और महिला पाकर खुशी महसूस हुई। सत्र कपड़े। अगले सत्र के लिए काव्या ने अंजलि और रेखा को मधु के साथ आने के लिए कहा। जैसे ही मधु बाहर इंतजार कर रही थी, काव्या अंजलि और रेखा दोनों से बात करने लगी। अंजलि और रेखा, अब तक सब कुछ वास्तव में अच्छा रहा, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि आज मैं उसे महिला कपड़े पहनने के लिए सम्मोहित करूंगा। मैं केवल उसके दिमाग में सुझाव डाल सकता हूँ, यह आप लोगों को बहुत काम करना है, काव्या ने कहा और अंजलि और रेखा दोनों ने काव्या को करीब से सुनना शुरू कर दिया। आप दोनों को मधु को पैंट पहनने से लेकर साड़ी तक धीरे धीरे फेमिनाइज करना है। धीरे धीरे लो, नाइटी, स्कर्ट, सलवार से शुरू करो और अंत में साड़ी तक, काव्या ने कहा और उन दोनों ने अपना सिर हिलाया। मधु जब सो रही थी तब मधु, अब से आपको पैंट पहनने से नफरत होगी और आप महिला की तरह सुंदर कपड़े पहनना पसंद करते हैं। तुम्हें स्त्रैण होना पसंद है, तुम इसे शालीनता से स्वीकार करोगे, काव्या ने उसके कानों में फुसफुसाया। अगले कुछ दिनों तक मधु ने अंजलि और रेखा के कपड़े पहनना शुरू कर दिया। वह नहीं जानता कि क्यों, लेकिन वह महिलाओं के कपड़े पहनना चाहता है। यह उसके लिए सही लग रहा था। कुछ दिनों बाद जब वे किचन में काम कर रहे थे तो अंजलि और रेखा दोनों ने नाइटी पहन रखी थी और मधु उनकी पैंट और शर्ट में थी। मधु, तुम पैंट में काम करने में इतना असहज महसूस कर रही हो, तुम हमारी तरह नाइटी क्यों नहीं पहनती? रेखा ने पूछा। हिचकिचाहट के साथ मधु ने कहा कि वह पैंट के साथ ठीक है, लेकिन अंजलि ने नहीं सुना।
उसने उसका हाथ पकड़ लिया और उसे अपना शयन कक्ष ले गई। उसने अपनी अलमारी से एक नाइटी निकाली। अंजलि ने अपने कपड़े उतारने शुरू कर दिए और वह बस थोड़ा झिझक रहा था, लेकिन वह पहले से ही नग्न था। अंजलि ने नाइटी ली और उसे पहनने में मदद की। उसने पीछे से नाइटी को जिप किया। अब आप आराम से काम कर सकते हैं, अंजलि ने एक उज्जवल मुस्कान के साथ कहा। मधु जब नाइटी में किचन में चली गई तो रेखा को अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हुआ। मधु बिल्कुल एक महिला की तरह लग रही है। अगले सप्ताह तक मधु ने नाइटी पहनना जारी रखा। अंजलि और रेखा के लगातार सुझावों के साथ उन्होंने धीरे धीरे खुद को एक महिला के रूप में आगे बढ़ाना शुरू कर दिया। जिस तरह से वह चलता है, बैठता है और काम करता है, वह बहुत स्ट्रेन होता जा रहा है। एक हफ्ते।